Hey guys, welcome to Lawsified. क्या आज शाम को आपके ऊपर एक बहुत बड़ा बम गिरा है जिसका नाम है DJS? तो अभी तक हमें पता था कि एग्ज़ाम है ट्वेंटी सेवेंथ मार्च को, हम उसके हिसाब से प्रिपेयर कर रहे थे, लेकिन एक केस चला एज रिलेटेड क्वेरी से और उसके बाद हमने सोचा कि अब तो एग्ज़ाम होगा पोस्टपोन, हम थोड़ा रिलैक्स हो गए। लेकिन आज कोर्ट की रूलिंग ने हमारी उम्मीदों पे पानी फेर दिया और अब हमारा एग्ज़ाम ट्वेंटी सेवेंथ मार्च को ही हो रहा है and we have just fifteen days in our hands. कैसे रिबूट करें खुद को इज़ द क्वेश्चन. तो सबसे पहले don't panic, don't panic at all. Lawsified will bring to you the ultimate fifteen days strategy जिससे आप DJS प्रीलिम्स एस कर सक-, सकते हैं। So let's go ahead. तो सबसे पहले समझते हैं पेपर का पैटर्न जल्दी से। दो सौ क्वेश्चंस आएंगे, सही जवाब के लिए एक नंबर, गलत जवाब के लिए माइनस पॉइंट टू फाइव, तीन घंटे का ड्यूरेशन। टेंटेटिवली आपके एक सौ बीस से एक सौ तीस सवाल होंगे लॉ के, ट्वेंटी फाइव से थर्टी होगा जीके का और थर्टी क्वेश्चंस होंगे इंग्लिश के। ठीक, ये है पेपर पैटर्न। बढ़ते हैं सिलेबस की तरफ। ये मुझे उम्मीद है कि हम सबको पता होगा, अगर हम DJS देख रहे हैं तो, नहीं भी पता होगा तो कैसे हमें इसको एस करना है, मतलब कैसे ये सब्जेक्ट इतना जो ये वाइड सिलेबस है जो यहाँ से यहाँ तक है, इसको हम कैसे कवर करेंगे, ये हम अभी देखते हैं। तो देखो, सबसे पहले तो हमको आउटपुट बेस्ड अपना पढ़ने का तरीका रखना होगा। आउटपुट बेस्ड का मतलब क्या होता है कि आप ये देखो कि आप पंद्रह दिन पढ़ रहे हो तो आपका इन पंद्रह दिनों में इतनी इफेक्टिविटी होनी चाहिए कि आपका आउटपुट आए वन फिफ्टी डेज़ के बराबर। वो कैसे आएगा? जब आप फोकस करोगे रिजल्ट पे, रिजल्ट ओरिएंटेड पढ़ाई करोगे तब आएगा। वो कैसे करेंगे? वो हम तब कर पाएंगे जब हमें पता होगा कि हर सब्जेक्ट का वेटेज कितना है। ठीक है, हर सब्जेक्ट का वेटेज देखेंगे तब हमें समझ में आएगा कि किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है। तो देखो, हर सब्जेक्ट को उसके वेटेज के हिसाब से टाइम दो, ये बात तो समझ लो। लेकिन अगर इनहेरेंटली आपका कोई सब्जेक्ट बहुत अच्छा है, जैसे मान लो कि आपको लगता है कि आपको, अ, कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत आता है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, तो वो कॉन्स्टिट्यूशन का टाइम आप किसी और सब्जेक्ट को दे सकते हो जो आपको लगता है कि आपको कम आता है। तो जो हम आपको फिफ्टीन डेज स्ट्रैटेजी बताने वाले हैं वो दो पार्ट में बताने वाले हैं। एक वीक में मैं आपको कवर करवाना चाहूँगी बारह सब्जेक्ट्स इन सिक्स डेज, ठीक है, और एक दिन हम रखेंगे ग्रेस, जिसमें हम अगर कुछ टारगेट नहीं कंप्लीट कर पाए हैं तो वो कंप्लीट करेंगे। ये बहुत एम्बिशियस टारगेट है, देखो एक दिन में दो सब्जेक्ट करने का, और इसमें क्या होगा, इसमें दिक्कत ये होगी कि आप नहीं कवर कर पाओगे या आप शुरू तो अच्छे से करोगे लेकिन बाद में आपको भागना होगा। तो भाई देख लो कि ये आपको स्टार्टिंग में Seventy five percent of the day एक सब्जेक्ट को देना है, फिर ट्वेंटी फाइव या थर्टी परसेंट दूसरे सब्जेक्ट को देना है, और उसके अलावा वो एक्स्ट्रा आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट अपने आप को, अपने आप का आउटपुट बढ़ा के, एफिशिएंसी बढ़ा के जीके और इंग्लिश के लिए टाइम निकालना है। तो ये आपका आजकल जो मतलब ये पंद्रह दिन की तैयारी है ना, ये आपकी एक सौ पच्चीस परसेंट कैपेसिटी पे चलनी चाहिए, ठीक है। तो एक वीक का तो ये हो गया। दूसरे वीक की बात करें, सेकंड वीक की बात, तो इसमें हम करेंगे क्वेश्चन सॉल्व, ठीक है। जिस पैटर्न में हमने पढ़ा हुआ है पेपर्स को, उसी पैटर्न में हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और उन एरियाज से ज़्यादा करेंगे जो एरियाज हम कम छू पाए, कम कवर कर पाए फर्स्ट वीक में, या जो हमें लगता है कि हमारे वीक हैं, ठीक है, उन एरियाज से क्वेश्चन करेंगे। क्योंकि ट्रस्ट मी, एमसीक्यूज़ वाले पेपर में ना सबसे ज़्यादा हेल्प करता है क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच ही। क्वेश्चन जितना सॉल्व करेंगे उतना ज़्यादा आउटपुट बढ़ेगा। अगर आपको क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका पसंद है तो कमेंट करिए, हम आपके साथ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे for you guys to be good, to perform good in the upcoming DJS, ठीक है। जो अनकन्वेंशनल सब्जेक्ट्स हैं इनके क्वेश्चंस हम सॉल्व करवा देंगे आपको, जैसा आपका इच्छा हो। तो देखो, पहले तो हमको कैसे फर्स्ट वीक की तैयारी करनी है ये देखते हैं। तो हमारे पास छः बड़े सब्जेक्ट हैं और छः छोटे सब्जेक्ट हैं। ये बड़ा सब्जेक्ट है, ये बड़ा सब्जेक्ट है, ये बड़ा सब्जेक्ट है, ये ये चार बड़े सब्जेक्ट हैं, फिर आर्बिट्रेशन और एविडेंस। तो क्या करना है, इन चार को क्लब करना है एक छोटे सब्जेक्ट के साथ एक दिन के लिए। तो से पहले दिन हमने पढ़ लिया कॉन्स्टिट्यूशन और एसआरए, ठीक है। पहले दिन हमने पढ़ लिया कॉन्स्टिट्यूशन और एसआरए, ठीक। फिर दूसरे दिन, अब ये है कि भाई सेवेंटी फाइव परसेंट टाइम आपको कॉन्स्टिट्यूशन को देना है और उसके बाद ट्वेंटी फाइव से थर्टी परसेंट आपको एसआरए के लिए देना है, ठीक है। फिर बढ़ते हैं, दूसरे दिन हमने क्या किया, सीपीसी। अब देखो सीपीसी बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूमिनस है, तो इसके साथ कुछ बहुत छोटा करो, कमर्शियल कोर्ट्स एक्ट, ठीक है। इसी तरीके से सीआरपीसी बहुत वॉल्यूमिनस है, तो सीआरपीसी के साथ हम क्या करेंगे, सीआरपीसी के साथ करेंगे पॉक्सो करेंगे, ठीक है। फिर उसके अलावा आते हैं, आगे बढ़ते हैं आईपीसी, तो आईपी के आईपीसी के साथ एविडेंस कर लिया, ठीक है। आर्बिट्रेशन, पार्टनरशिप, कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। ये एक दिन का हो गया, दो दिन का हो गया, तीन दिन का हो गया, चार दिन का हो गया। अब ये बचा पांचवा दिन जिसमें हम आर्बिट्रेशन करेंगे और कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, और छठे दिन हम पार्टनरशिप करेंगे और इसके साथ लिमिटेशन करेंगे। अब ये दिन लास्ट का दिन जो है लिमिटेशन और पार्टनरशिप वाला, लिमिटेशन और पार्टनरशिप वाला, ये आपका लाइट रहने वाला है। ये मैंने लाइट इसलिए रखा है बिकॉज अंत में हमेशा थोड़ा लाइट काम रखो, सो दैट अगर पहले के दिनों के काम आपके नहीं पूरे हुए हैं तो ये आप उन दिनों में कर लो, ठीक है। तो इस तरीके से ये बारह सब्जेक्ट आपको करने हैं in 6 days, ठीक है। इसके बाद एक डे हम रखेंगे ग्रेस का, रीबूट करेंगे खुद को, और फिर उसके बाद next week we will harp upon questions, ठीक है। और इन क्वेश्चन सॉल्विंग सेशन में माइंड यू होने चाहिए आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ऑल्सो, ठीक। अब थोड़ा बाकी दो चीज़ों पे आते हैं जो कि है GK, legal GK and the English. तो लीगल जीके में सबसे पहले तो हमें देखने होंगे current legal facts, current legal news, person जो न्यूज़ में रहे हैं, list of ministers, cabinet ministers important हैं वो, recent amendments, bills, law commission की रिपोर्ट्स एक्सेट्रा, ठीक है। तो ये सब जीके में है। इसका ऐसा करिए कि आप लिस्ट बना के पढ़ने लगिए कि पहले तो पर्सन हु मेक्स न्यूज़ की लिस्ट बना लो, पर्सन इन न्यूज़, अपॉइंटमेंट्स की लिस्ट बना लो, अमेंडमेंट्स की लिस्ट बना लो, ठीक है। इस तरीके से लिस्ट बना बना के पढ़िए, हर दिन दो दो तीन तीन लिस्ट कवर करिए, तो जीके में आपको हेल्प होगा। आगे बढ़ते हैं, इंग्लिश में क्या पढ़ना है भाई। देखो इसको आप चाहो तो इस मतलब कठिन वक्त में जब बहुत कम टाइम है और आपकी इंग्लिश ठीक है, ठीक ठाक है, आपको डिसेंटली इंग्लिश आती है, तो इसको, इस पार्ट को आप छोड़ सकते हो, you can ignore it. But अगर आपकी इंग्लिश कमज़ोर है तो इस पे भी आपको दिन के आधे घंटे से एक घंटा काम करना ही करना पड़ेगा। दैट्स इट। बिल्कुल भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी don't panic at all. This is the worst that you can do in your preparation. और एक बात समझिए कि अगर आपके पास 15 डेज़ हैं, अगर आपके पास 15 डेज़ हैं तो आपके कॉम्पिटिटर के पास भी सिर्फ 15 डेज़ ही हैं, उसके पास कोई एक्स्ट्रा टाइम नहीं है, है ना। और ये जो एग्ज़ाम्स होते हैं, ये एग्ज़ाम में आपको बहुत अपना बेस्ट करने से ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप दूसरों से अच्छा करें, तभी आप कट ऑफ पार कर पाएंगे, है ना। तो बिल्कुल भी मोराल डाउन करने की ज़रूरत नहीं है, टाइम कम है, कोई बात नहीं है इसमें, जितना टाइम है उसको बहुत अच्छे से यूज़ करेंगे हम, Lawsified के वीडियोस देखेंगे and we will help you sail through DJS के tough turns and trust me we will be there. कुछ एक्स्ट्रा हेल्प चाहिए हो, कुछ अनकन्वेंशनल हेल्प चाहिए हो, please drop in a comment. Last में Lawsified आपसे यही कहना चाहेगा कि नर हो न निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ काम करो। नर हो न निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो। ये जन्म हुआ किस अर्थ अहो, समझो जिसमें ये व्यर्थ न हो। कुछ तो उपयुक्त करे करो तन को, नर हो न निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ काम करो। तो काम पे जुट जाइए, निराशा को छोड़ दीजिए और DJS को एम करिए। Lawsified is there at every step. Please like, share, subscribe, comment if you like us. Please do like and share. Subscribe तो बिल्कुल से ज़रूर से करना। Okay, thank you.